नमस्कार। Wishing you all a wonderful Sunday. आज रविवार को 18 जुलाई 2021 को शाम के हालांकि 5 बजे हमने कार्यक्रम करना था, लेकिन ये 7 बजे कर रहे हैं क्योंकि इंटरनेट कनेक्टिविटी बाकी सब चीजों की बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज रही, जिसकी वजह से ये कार्यक्रम हम 5 बजे ना करके 7 बजे कर रहे हैं। आपसे क्षमा चाहते हैं उसके लिए, लेकिन आइए इस कार्यक्रम को आगे चलते हैं। इसमें आज बहुत सारी व्यवस्थाएं की गई हैं। हमें बहुत सारी युवा पीढ़ी के boys, girls, teachers, educators, counsellors सबकी रिक्वेस्ट आई है कि जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है उसके अंदर जो SERVICE SECTOR की इंडस्ट्री का रोल है, एक तो उसके बारे में हमें डिटेल से बताइए कि सर्विसेज सेक्टर वहां क्या कर रहा है, और सेकेंडली हमको ये बताइए कि गवर्नमेंट की इतनी सारी पॉलिसीज हैं, अलग-अलग जगहों पर हैं, अलग-अलग वेबसाइट्स पर हैं, हमें ढूंढने में बहुत मुश्किल होती है, हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती है। इस सारी इंफॉर्मेशन को एक जगह पर इकट्ठा करके क्यों नहीं देते? तो लेडीज एंड जेंटलमैन, सभी बच्चों को, सभी टीचर्स को, सभी एजुकेटर्स को, सभी काउंसलर्स को, जितने भी शिक्षा के संस्थान में हैं, जितने भी बच्चों का रोजगार चला गया है, आपको पता है कि इस समय कोरोना वायरस के टाइम में, इस पैंडेमिक के टाइम में सबसे ज्यादा अगर सफर किया है तो वो टूरिज्म इंडस्ट्री ने किया है, होटल इंडस्ट्री ने किया है, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री ने किया है, एयरलाइंस ने किया है, मीडिया एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने किया है। ये सब सर्विसेज सेक्टर का हिस्सा है। इतना फ्रजाइल है, इतना ज्यादा आपस में इंटरकनेक्टेड है कि कहीं किसी और जगह व्यवस्था में प्रॉब्लम हो जाती है, डिफिकल्टी हो जाती है, तो उसका प्रभाव, उसका असर, उसका इंपैक्ट, उसका इफेक्ट SERVICE INDUSTRY के ऊपर और खासकर टूरिज्म, हॉस्पिटैलिटी और एविएशन पर तो बहुत ज्यादा रहा। उसी के साथ साथ देखिए आपके शॉपिंग मॉल्स बंद हो गए, ई कॉमर्स शुरू हो गया, सब चीजें हो गई, तो बहुत सारे नए बिजनेस भी आए। एजुकेशन का पूरा सिस्टम बदल गया। आप देखिए एजुकेशन के अंदर सब कुछ डिजिटल हो गया, ऑनलाइन लर्निंग हो गई, रेडियो के माध्यम से, टेलीविजन के माध्यम से, आपके एडटेक प्लेटफॉर्म के माध्यम से और आपके मोबाइल के ऊपर डिफरेंट एप्स के माध्यम से और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से सब कुछ बदल गया। ये जो अगला आधा घंटा मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूं, ये आपको कम से कम 100 किताबों का और 70 वेबसाइट्स का निचोड़ है जो हम आपको देने जा रहे हैं। Also somebody would ask me कि आप हिंदी में बातचीत कर रहे हैं, हो सकता है कई बच्चे हिंदी ना समझ पाएं, तो मैं आपको सिर्फ ये निवेदन करना चाहूंगा, because we have to take entire India together. Vasudhaiva Kutumbakam, the whole world is one family, that's what India believes. मुझे हर एक बच्चे को साथ लेकर चलना है। मुझे सभी अनएम्प्लॉयड बच्चे, सभी एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड बच्चे, सभी एजुकेटेड अनएम्प्लॉयबल बच्चे, सभी एजुकेटेड सो कॉल्ड क्वालिफाइड लेकिन किसी जॉब में नहीं है, किसी काम में नहीं है, किसी जगह नहीं है, उन्हें बहुत तकलीफ आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, उन सब बच्चों को भी साथ लेकर चलना है, उन सब का भी दामन थामना है, उनका हाथ थामना है। उसी तरीके से टूरिज्म में जिन लोगों ने सफर किया है, होटल इंडस्ट्री में जिन लोगों ने सफर किया है और जिन्होंने बाकी अपने छोटे-छोटे प्रोफेशन में बहुत ज्यादा सफर किया है, हमको सबको आगे लेकर चलना है। और ज्यादातर जो MSME सेक्टर में हैं वो बच्चे वो हैं, वो बच्चे जो ज्यादा हिंदी बेल्ट से भी हैं, लेकिन हमारे जो डाउन साउथ बच्चे हैं, बाकी जगहों पर हैं, उन बच्चों के लिए सारी स्लाइड्स इंग्लिश में हैं, because you can see every slide is in English language, so you can get the threads from there, you can pick up, you can understand what I am talking. तो आइए हम इसमें आगे बढ़ते हैं। Micro small and medium enterprise service industry India, how to survive and how to become startup and how to start new venture, each and everything related to that, जो कुछ भी इसके रिलेटेड है। अगर आज के वेबिनार को आपने ठीक से समझ लिया, जान लिया और, और इसको अपने अंदर उतार लिया, तो आप अपने खुद स्टार्टअप बन सकते हैं। आपको कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और किसी तरीके को कोई समस्या आए तो आप हमें ईमेल भेजिए, हमने नीचे लिखी है पहली ही स्लाइड पर, gsmotivator at the rate I C S I dot Asia, GSmotivator at the rate I C S I Asia. तो आइए आगे बढ़ते हैं। International chamber for service industry की तरफ से आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। आज की शाम international chamber for service industry के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। आपको याद होगा कि ministry of commerce and industry ने, क्योंकि ministry of commerce industry के साथ एक D P I I T भी है, जिसको बेसिकली अगर आप जानते हो तो it's a department for promotion of industry and internal trade है। इसकी हम थोड़ी देर में बातचीत करेंगे। तो ministry of commerce and industry यानी कि जब आपने व्यापार करना है, इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, बिजनेस है, कोई भी चीज आपने करनी है, तो उसके अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि वहां पर रिसर्च होती है, सिंथेसिस होता है, डॉक्यूमेंटेशन होती है, बहुत सारी deliberation, discussion, expo, conferences, meetings, get together, training workshop, management development programme, executive development programme, बहुत सारी चीजों की व्यवस्था की जाती है। तो मुझे आज भी याद है कि जब श्री सुधांशु पांडे जी जॉइंट सेक्रेटरी थे, फिर वहीं एडिशनल सेक्रेटरी बने ministry of commerce and industry में, सर्विसेज सेक्टर को लुक आफ्टर कर रहे थे, डॉक्टर संगीता सक्सेना भी थे और उन लोगों की एक पूरी टीम थी जो वहां पर काम करती थी। तो 12 सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया था सर्विसेज सेक्टर के अंदर, जिसके अंदर एजुकेशन भी थी, हेल्थ भी थी, वेलनेस भी थी, अकाउंटिंग भी थी, फाइनेंस भी थी, इंश्योरेंस भी थी, उसी के साथ साथ लीगल सर्विसेज भी थी, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज भी थी, उसके बाद लॉजिस्टिक सर्विसेज भी थी, टूरिज्म भी था, हॉस्पिटैलिटी भी था, एयरलाइंस भी था, और उसी के साथ साथ IT और IT enabled services थी, मीडिया एंड, मीडिया और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की सर्विसेज थी, एनवायरमेंटल सर्विसेज थी, टेलीकॉम की सर्विसेज थी, और साथ ही में कंस्ट्रक्शन रिलेटेड जितनी भी इंजीनियरिंग सर्विसेज है उन सब की भी बातचीत वहां पर की गई थी। और एक बड़ा थिंक टैंक के रास्ते 12 सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया गया, क्योंकि हमारा चेंबर सर्विसेज सेक्टर में डील करता है, we are going to focus on service industry. So you all get an idea what exactly is there. We extend a very warm welcome, very hearty welcome. We have been joined by Vimal ji, thank you very much. Julie Subba ma'am, thank you very much. J Subba Lakshmi ji, thank you. Sakshi ji, thank you. Mamta ji, thank you. और उन्हीं के साथ साथ info students, thank you. Ishita Shukla ji, thank you. Manisha Chaturvedi ji, thank you. Thanks and hearty welcome to all these people those are joining this program. अब मैं आपको पीछे लेकर चलता हूं कुछ सालों में, 5-6 साल से इसका काफी कार्यक्रम चल रहा था। 5-6 साल से हम डॉक्यूमेंट पर डॉक्यूमेंट बनाकर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को और उनके साथ डेलिब्रेशंस करके, डिस्कशन करके, उन्होंने फिर हमें माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज के अंदर बेसिकली डॉक्टर अरुण पांडा जी को हम लोग मिले, जो उस समय secretary ministry of, uh, you know the micro small and medium enterprise. Giriraj ji उस समय, uh, माननीय मंत्री थे, कलराज मिश्रा जी उस समय मंत्री थे, और एनएसआईसी जिसका बहुत बड़ा रोल है वहां पर रविंद्रनाथ जी थे जो सीएमडी, जिनका बहुत ही क्रिएटिव काम, डायनामिक इनोवेटिव काम, और हम सब लोग मिलके आगे बढ़ते गए। और उसके बाद बहुत सारे चेंज आते रहे, नितिन गडकरी जी तक आए, प्रताप, अ, अपने जो सारंगी जी वहां तक आए, और उसके हिसाब से सारी व्यवस्थाओं का और सर्विसेज सेक्टर का रोड मैप, ब्लूप्रिंट, स्ट्रेटेजिक और SERVICE INDUSTRY में है क्या, उसकी भी हम बातचीत करते रहे। राममोहन मिश्रा जी ने तकरीबन 40 से ज्यादा मीटिंग्स, मुझे याद है कितने इंटरेक्शन उनके साथ हुए। उन्होंने अपनी टीम में कभी पहले श्रीवास्तव जी होते थे इंडियन इकोनॉमिक सर्विस के, उसके बाद आनंद शेरखाने जी आ गए, उनको उनके साथ बहुत सारी मुलाकातें हुई। जितने डॉक्यूमेंट्स उनको चाहिए थे सर्विसेज सेक्टर के, हम मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के साथ भी बहुत सारे कार्यक्रम करते गए और MSME के साथ भी करते रहे। और मुझे आज भी याद है कि एडिशनल सेक्रेटरी साहब ऑल द वे मणिपुर पहुंचे थे पूरे नॉर्थ ईस्ट के कार्यक्रम के लिए, और मैं हैरान था कि सुबह 4 बजे की फ्लाइट उन्होंने दिल्ली से ली और उससे गुवाहाटी पहुंचे और उसके बाद वहां से इम्फाल पहुंचे, उन्होंने कार्यक्रम में हिस्सा लिया और बहुत बढ़िया से उस सारी चीज की व्यवस्था की गई थी। अब हम इसमें आगे लेकर चलते हैं। हमने ministry of micro small और मीडियम एंटरप्राइज को टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में क्या दिया। We also extend a very warm welcome to Nan Lai ji and uh, Jovalakshmi ji, S. Vosa ji, senior consultants. Those are joining from different location, different places. Thank you very much. You all are wonderful people. जितने भी लोग इस कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं, अपना कम से कम पोस्ट डालते जाइए तो हम आपको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि you are putting in efforts over here and you are with us to support Indian economy and India becoming Atmanirbhar Bharat. Tourism and hospitality की जब हम बातचीत करें तो इसकी हमने पहले सबसे रिकमेंडेशन दी। फिर मीडिया एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के हमने सारे सर्विसेज सेक्टर के छोटे कंपोनेंट्स जो माइक्रो स्मॉल मीडियम में आते हैं, फिर एजुकेशन और स्किल सेक्टर की बातचीत की गई, फिर IT ITS की बातचीत की गई, उसी के साथ साथ IT और आईटीएस का इतना बड़ा योगदान उसके अंदर, फिर फाइनेंशियल सर्विसेज, फिर रिटेल सर्विसेज, इन सारी सर्विसेज के documents time to time micro small और मीडियम एंटरप्राइज की मिनिस्ट्री को हमारा चेंबर प्रोवाइड करता रहा, क्योंकि हमारे एफर्ट्स थे कि services sector should come at par with the manufacturing sector. लोग MSME को सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग के लिए ना जाने, लेकिन MSME को और वो शुभ दिन आया 13 मई 2020 को माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन मैडम ने अनाउंस किया कि अब से जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है और सर्विसेज सेक्टर है वो इकट्ठे होंगे, एट पार होंगे, दोनों को बराबर लिया जाएगा। और ये सब इकोनॉमिक के उन पिलर्स की बातचीत की गई थी जिसमें माननीय प्रधानमंत्री जी ने आपको बेसिकली भारत को Atmanirbhar Bharat, self reliant Bharat, progressive and 5 trillion economy. और देखिए विमेन एम्पावरमेंट भी बहुत ज्यादा जरूरी है। Without women empowerment, and that's what I keep talking with my son, and he keeps telling me from time to time, if India has to become 5 trillion economy, the women participation in all areas is very, very important. We got to do hand holding of the ladies because they play very important role. Now, ladies and gentlemen, जो 13 मई 2020 को रिवाइज्ड माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज की डेफिनेशन आई, क्लासिफिकेशन आई कि माइक्रो क्या है, स्मॉल क्या है और मीडियम क्या है। अब मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज एट पार हो गए। उस समय अनुराग ठाकुर जी भी स्टेट मंत्री थे और उनके साथ मैडम निर्मला सीतारमन जी, दोनों ने बैठकर इसके बारे में अनाउंसमेंट की। कितना शुभ दिन था 13 मई को। हम अपनी पूरे एफर्ट्स को भूल गए थे कि हमने क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स बनाए, क्या-क्या चीजें हमने दी। Thank you very much Vanika ji for your participation. Pankaj ji thank you very much, Julie ma'am thank you, Sakshi thank you, Mamta thank you, senior consultant thank you. जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं, ममता चौहान जी पौड़ी गढ़वाल से हैं और बहुत मेहनती हैं, बहुत हार्ड वर्किंग हैं, बहुत सिंसियर हैं। ये पीएचडी भी आगे करना चाहती हैं, मास्टर्स इन्होंने कंप्लीट किया है। We send her our best wishes, she is a wonderful child. Nishank Maurya ji thank you very much, God bless. Julie Subba ma'am thank you, BB Subba foundation thank you, you all are wonderful, thank you. अब हम इसमें आगे चलते हैं कि जो नई डेफिनेशन है वो क्या चीज आई मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज की।
माइक्रो क्या है, स्मॉल क्या है और मीडियम क्या है। देखिए, यदि आपकी इन्वेस्टमेंट आपके अपने बिजनेस में जब आप लेकर चलते हैं प्लांट में, मशीनरी में, इक्विपमेंट में, लेस देन, जिसको हम कहते हैं कि भाई एक करोड़ से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए और आपका जो टर्नओवर है बिजनेस का वो पांच करोड़ से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, तो आप माइक्रो में आते हैं। यदि आपकी इन्वेस्टमेंट प्लांट, मशीनरी और इक्विपमेंट में दस करोड़ से ज्यादा की नहीं है और आपका जो एनुअल टर्नओवर है पचास करोड़ से ज्यादा का नहीं है, तो आप स्मॉल में आते हैं। फिर हम आ गए मीडियम एंटरप्राइज में। मीडियम एंटरप्राइज के अंदर आपका प्लांट, आपकी मशीनरी, आपका इक्विपमेंट, उसकी कॉस्ट बीस करोड़ से ज्यादा की ना हो और आपका टर्नओवर हंड्रेड करोड़ से ज्यादा का ना हो। Sandeep Chauhan ji, thank you very much for joining. Sakshi, thank you very much. And Vimal ji, thank you, God bless all of you. Sandeep Chauhan ji Ambala से जुड़ रहे हैं, बहुत ही डायनामिक हैं, बहुत ही क्रिएटिव हैं। संदीप जी, अपने मित्रों को भी लेकर आइए, जितने भी लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि आपके साथ बहुत सारे लोग हैं, आप फाइनेंशियल बैकग्राउंड से हैं, आप बहुत वैल्यूएबल इनपुट दे सकते हैं माइक्रो, स्मॉल, मीडियम एंटरप्राइज और स्टार्टअप्स के अंदर। आइए आगे चलते हैं, हम इस चीज के प्रयास में आगे बढ़ते हैं। अभी देखिए कि जो MSME है, मिनिस्ट्री की जो माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज है, उसके अंदर जो उन्होंने लिस्टिंग की है कि भाई हमारे यहाँ पर माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज में कौन से प्रोडक्ट और कौन से सर्विसेज हैं। मैं इनको रीड आउट नहीं कर रहा हूं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि ये प्रोग्राम यूट्यूब पे है, आप इसको अपने आप देख सकते हैं। ये सारे के सारे जितने भी यहाँ पर लिस्टेड हैं, ये माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज में आते हैं। आप इन सर्विसेज को भी देख सकते हैं, इन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को भी देख सकते हैं और आप माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज के बिजनेस में जा सकते हैं। ये सारे के सारे एरियाज MSME में हैं। अब आ गया जी corona. During corona and post corona, first wave I, second wave आई, 25 मार्च 2020 को सब कुछ ब्लॉक हो गया, बंद हो गया। Nanlai ma'am, thank you very much from Meghalaya, thank you very much, you always come. Rajan Sehgal ji, you are doing a wonderful job. He is a very prestigious and a very dynamic person from travel and tourism industry, and he has done a commendable work with the PhD House Chamber of Commerce. Induji, thank you. Rajan Sehgal ji, God bless you. You are a wonderful, wonderful soul. Whenever I have met you, whenever I have seen you, you are a remarkable person. Keep doing good job for the humanity. अब आइए, कोरोना आ गया। कोरोना के दौरान में, during the corona and post corona, अभी मैं पोस्ट कोरोना की बात सिर्फ कर रहा हूं, लेकिन किसी को नहीं पता है, और परमात्मा से दुआ मांगते हैं कि थर्ड वेव नहीं आनी चाहिए, निकल जानी चाहिए, ऐसे के ऐसे अगर आती भी है तो किसी को कोई इफेक्ट ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों की जीवन चले गए हैं, बहुत लोगों का आ, मतलब बलिदान है इसके अंदर। 700 से ज्यादा डॉक्टर भारत में खोए हैं। Alka Rathore ji, thank you very much for joining and God bless you, thank you very much. उसके बाद हम आते हैं, आगे चलते हैं, तो देखिए इस कोरोना के टाइम में हेल्थ सर्विसेज जो हैं, वेलनेस सर्विसेज जो हैं, टेलीकॉम सर्विसेज हैं, आईटी सर्विसेज हैं, आईटी एनेबल्ड सर्विसेज हैं, वर्चुअल रियलिटी जो सब चीज हो रहा है, ई कॉमर्स की सर्विसेज हैं, ये सारी कैसे आगे उभर के आई। और जो मेरे दिल के सबसे नजदीक है, टूरिज्म ने मैक्सिमम सफर किया, हॉस्पिटैलिटी और रेस्टोरेंट इंडस्ट्रीज ने बहुत सफर किया। मेरे एक बड़े क्लोज मित्र हर्षवर्धन जी, उन्होंने इतना पैसा लगा के दिल्ली के एसेक्स फॉर्म्स के पास एक इतना प्रेस्टिजियस रेस्टोरेंट खोला था और मेरा मन बड़ा पीड़ित होता है जब मैंने देखा इस तरीके से बहुत सारे हमारे ब्रदर्स और सिस्टर्स ने सफर किया है। उन, उन सबको उभारना है, उन सबको आगे लेकर चलना है, उन सबका हाथ थामना है, हम सबको उस पर वर्कआउट करना है। एजुकेशन की सर्विसेज देखिए, 1.65 billion children they were away from schools, colleges, universities, institution. आप देखिए सब कुछ थम गया था 25 मार्च 2020 को, बट हमारे टीचर्स, हमारे एजुकेटर्स, हमारे वाइस चांसलर्स, हमारे ट्रेनर्स, हमारे काउंसलर्स और सबसे इंपॉर्टेंट हमारे टेक्नोक्रेट्स, यहां तक कि हमारे अजय, अजय कुंडल जी की आजकल तबीयत ठीक नहीं है, सारा कारोबार डबल हाबुंग आशा संभाल रही हैं अरुणाचल प्रदेश से, चित्रा कपूर संभाल रही हैं हिमाचल प्रदेश से, अलग-अलग जगहों पर बैठकर डिजिटल वे में वो सब लोग सब चीजों की व्यवस्था कर रहे हैं हमारे लिए। उसी तरीके से अगर हम लेकर चलें, अगर हम सब मिलकर काम करेंगे तो हम सारी परिस्थितियों का सामना कर पाएंगे। और अब आप देखिए जो ई कॉमर्स है उसके अंदर सब कुछ नया क्या आ गया। ऑनलाइन आपको grocery, online food, online items, जो कुछ भी आपको चाहिए, और आपके जो क्लाउड कंप्यूटिंग है उसने, इंटरनेट ऑफ थिंग्स ने, डिजिटल टेक्नोलॉजी ने, आप इमेजिन कीजिए कि अगर जियो फोर जी नहीं होता तो हमारी सिचुएशन किस तरीके की कहां होती। आज भी मैं निवेदन करना चाहूंगा इस प्रोग्राम के माध्यम से भारत के प्रधानमंत्री को, भारत के आईटी मंत्री को, भारत के इलेक्ट्रॉनिक मंत्री जी को, वैष्णव जी को, सेक्टर स्किल काउंसिल्स को, और जितने भी लोग एजुकेशन में हैं, स्किल्स में हैं, धर्मेंद्र प्रधान जी भी बहुत डायनेमिक हैं, पहले स्किल्स को लुक आफ्टर कर चुके हैं, फिर वापस पेट्रोलियम में चले गए थे, और अब एक बड़ा अच्छा निर्णय लिया है भारत के प्रधानमंत्री जी ने कि एजुकेशन और स्किल्स जो हैं वो एक ही मंत्रालय, एक ही मंत्री के पास हो तो व्यवस्थाएं बहुत अच्छी हो सकती हैं, बिकॉज एजुकेशन और स्किल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये मैं आपको सेकंड लास्ट स्लाइड के अंदर दिखाऊंगा। अब हम यहां पर आते हैं, तो ये यहां पर लेकर चलिए कि इस कोरोना के टाइम में किस तरीके की सर्विसेज चाहिए, किस तरीके की सर्विसेज आगे आई हैं। आप बैंकों का ले लीजिए, आप बैंकिंग सर्विसेज देख लीजिए, आप डिजिटल बैंकिंग देख लीजिए, क्या क्या व्यवस्थाएं हुई हैं, ऐसी ऐसी इनोवेटिव चीजें निकल कर आई हैं इस पर्टिकुलर कोरोना के टाइम में आप सोच ही नहीं सकते। और उसी तरीके से टेक्नोलॉजी को अगर हम आप लेकर चलें और देखिए खासकर एजुकेशन में बच्चे भी बड़े प्यारे हैं। मैं सभी पेरेंट्स को भी बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा और प्यारे बच्चों को भी बहुत बहुत ब्लेसिंग्स देना चाहूंगा एज ए एल्डर कि आप बच्चों ने बहुत सहयोग दिया है, आपने बड़ा ही एक तरीके से अपने आप को सक्षम रखा है, आपने कोऑपरेट किया है। 25 मार्च 2020 से आज का दिन आ गया, सब कुछ ऑनलाइन हो गया, आप घर में हैं, मम्मा पापा के साथ हैं। और देखिए सरकार भी तो आपके लिए अच्छा सोच रही है, चाहे वो केंद्रीय सरकार है चाहे वो राज्य सरकार है, क्योंकि अगर बच्चों को कुछ हो गया तो माँ बाप कभी अपने आप को माफ नहीं कर पाते हैं। इसलिए हमेशा हर माँ बाप अपने बच्चों के लिए अच्छा सोचता है। उसी तरीके से हर अच्छी सरकार, चाहे वो केंद्र में हो चाहे वो स्टेट में हो, आपको अपने बच्चों के लिए देखना चाहिए, बच्चों के लिए सोचना चाहिए। This is something very very important which we all have to understand. और अब आप देखिए एजुकेशन के अंदर गेमिफिकेशन आ रहा है, सोशल मीडिया का इतना यूज कर रहे हैं। आप अर्न एंड लर्न क्यों नहीं करते, अपनी पॉकेट मनी क्यों नहीं कमाते, सोशल मीडिया के टूल्स को यूज प्रोडक्टिव वे में क्यों नहीं करते? हमको टाइम वेस्ट नहीं करना है, हर बच्चे को आगे बढ़ना है। That is something very important. Thank you very much Avantika ji for your valuable inputs. I am so grateful to you. Online education, yes, thank you very much. अब हम आगे लेकर चलते हैं टॉप स्टार्टअप्स। अब मैं जो चीजें आपको दिखाने जा रहा हूं ये कम से कम 100 बुक्स का निचोड़ है और पोर्टल्स का सारी चीजें जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूं। अभी तक तो मैंने आपको वो बताया कि हमारे चेंबर ने मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर और ministry of micro small और मीडियम एंटरप्राइज के अंदर सर्विसेज सेक्टर का एक स्थान बताने के लिए कितनी तवज्जो, कितने एफर्ट्स, कितनी डेडिकेशन, कितना हम लोगों ने कितने पेपर बना के दिए मुझे पता ही नहीं है हमारे चेंबर की तरफ से। लेकिन हमें इतनी खुशी है कि भारत सरकार ने, हमारे केंद्रीय सरकार ने इस चीज को रिकॉग्नाइज किया कि yes, services sector should be brought at par with the manufacturing sector. अब हम बातचीत करते हैं टॉप स्टार्टअप्स वगैरह की। ये देखिए एडटेक स्टार्टअप्स बड़ा इंपॉर्टेंट है। अरे बाईजूस कहां से कहां पहुंच गया। और मैं हमेशा इस चीज की बातचीत करता हूं, my son keeps telling me from time to time कि देखिए शाहरुख खान जी ने एंडोर्स किया बाईजूस को और कितने अच्छे से किया। अगर अमिताभ बच्चन जी किसी और तरीके से किसी और प्लेटफॉर्म्स को भी एंडोर्स करें, उसी तरीके से भी जितने भी हमारे सेलिब्रिटीज हैं वो एजुकेशन के प्लेटफॉर्म्स को अगर एंडोर्स करें, आप सोच सकते हैं। क्योंकि मैं इस बात को समझ गया और बहुत ध्यान से समझा, हमारे चेंबर ने इसको बहुत डिटेल में स्टडी किया। जो माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट के जो बिल गेट्स हैं उनका कहना बहुत सही है कि आप पैदा तो गरीब हो सकते हैं उसको तो आपके हाथ में नहीं है कि आप किस परिवार में पैदा हुए, लेकिन गरीब मरना अभिशाप है। अब आप कहेंगे गरीबी का मतलब यानी कि आपकी सोच गरीब है, आप कुछ करना ही नहीं चाहते, आप जिंदगी को सोचते हैं टाइम पास है, आप आगे मेहनत ही नहीं करना चाहते, आप परिश्रम ही नहीं करना चाहते, आप हमेशा परिस्थितियों को ब्लेम करना चाहते हैं। दो तरह के इंसान होते हैं, एक वो इंसान होते हैं जो सिस्टम को हमेशा ब्लेम ही करते रहते हैं, एक वो होते हैं सिस्टम में से ढूंढ लेते हैं कि देखो कुछ ना कुछ तो निकालना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, इसमें पॉजिटिव क्या है। हर इंसान आपकी तरह नहीं हो सकता, हर इंसान आपकी तरह बिहेव नहीं कर सकता, हर इंसान आप जैसी सोच नहीं रख सकता, लेकिन हर इंसान के पास कुछ ना कुछ ऐसा है तो जो आपके पास अच्छा है उसको बाहर निकालिए। भारत की शिक्षा प्रणाली को और अच्छा कीजिए, भारत के स्किल सिस्टम को और अच्छा कीजिए। और मैं बिल गेट की और बाकी लोगों की बात से इतना सहमत हूं, और खासकर नेल्सन मंडेला भी कहा करते थे कि एजुकेशन इतनी पावरफुल है, अगर इसको ठीक से यूटिलाइज किया जाए तो सारे विश्व में शांति हो सकती है, पीस हो सकती है। अब आप देखिए हमारे पड़ोस में क्या हो रहा है, तालिबान लोग क्या कर रहे हैं और किस तरीके का माहौल बना रहे हैं। अगर किसी तरीके से हर आदमी एक ठीक सोच रखे, पॉजिटिव सोच रखे, क्या कभी हमने ध्यान दिया कि कितना आर्म्स और आर्मामेंट्स के ऊपर, एम्यूनिशन के ऊपर और कितना डिस्ट्रक्टिव मटेरियल के ऊपर हम पैसा खर्च करते हैं पूरे विश्व में? कितने सारे लोग हैं जो अपनी दुकानदारी सिर्फ एम्यूनिशन से और उनकी प्रोडक्शन से चला रहे हैं। क्या पूरे विश्व में हम सब इकट्ठे नहीं रह सकते? जिसने भी ये संसार रचा, ये जीवन आपका नहीं है, ये जीवन किसी और का दिया हुआ है। आप कब तक आखिरी श्वास लेंगे ये आपके हाथ में नहीं है। वो चाहे तो आपकी वाणी को भी ले ले, चाहे तो आपकी मेंटल फैकल्टी को भी ले ले, और चाहे तो आपको भी ले ले। जिस समय ये याद आ जाएगा कि इस कुर्सी पर मेरे से पहले लाखों लोग बैठे और मेरे बाद भी लाखों बैठेंगे, उस दिन आपकी सोच बदल जाएगी। जिस मट्टी पर हम पैदा हुए हैं, जिस देश में हम पैदा हुए हैं, उस देश के लिए क्या कर सकते हैं? ये नहीं कि देश हमारे लिए क्या कर सकता है, हम देश के लिए क्या कर सकते हैं। और कोई आदमी ये सोचे अरे मेरे करने से क्या हो जाएगा, बाकी सब तो लगे हुए हैं ना, टीचर्स लगे हुए हैं, हेडमास्टर लगे हुए हैं, वाइस चांसलर लगे हुए हैं, और काउंसलर्स लगे हुए हैं, टेक्नोक्रेट्स लगे हैं, अरे मेरे करने से क्या हो जाएगा। अरे भाई आपके करने से बहुत कुछ हो जाएगा, करके तो देखिए, एक बार प्रयास तो कीजिए, आगे तो बढ़िए। और मुझे शाहरुख जी की हर चीज इतनी अच्छी लगती है, किसी का कंपटीशन किसी के साथ नहीं है, आपका कंपटीशन सिर्फ और सिर्फ अपने साथ है। मैं सभी चेंबर्स को बहुत कॉम्प्लीमेंट देना चाहूंगा। सीआईआई बहुत अच्छा काम कर रही है, फिक्की बहुत अच्छा काम कर रही है, एसोचैम बहुत अच्छा काम कर रही है, आपका PhD house chamber of commerce बहुत अच्छा काम कर रहा है, जितने भी बाकी चेंबर्स हैं सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सबको हमारी तरफ से ब्लेसिंग्स हैं, सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं हैं, सब अपना अच्छा काम करते रहिए। उसी तरीके से क्यों ना भाई हम सब लोग मिलके एक दूसरे के साथ कॉम्पिटिटिव ना होके कोलैबोरेटिव हो जाएं। क्यों ना हम ये सोचें कि यार अगर बायजूस इतना अच्छा काम कर सकता है और आज पूरे वर्ल्ड में अपनी एक जगह बना सकता है, तो हम बाकी एडटेक प्लेटफॉर्म्स को भी सपोर्ट क्यों ना करें। और मैं तो सच कहूं अपने मन से, अपने चेंबर के पूरे एनालिसिस से, in a very responsible way, education transparent हो गई, एजुकेशन अकाउंटेबल हो गई, एजुकेशन ओपन हो गई, एजुकेशन आउटसाइड क्लासरूम हो गई। अब बड़े-बड़े क्लासरूम पर पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। बच्चों का दामन थामो, बच्चों को थामो, एजुकेशन के साथ स्किल देके ये प्रयास करो कि भाई मैंने एजुकेशन तो दे दी, अब ये तेरे को डिग्री तो पकड़ा दी, सर्टिफिकेट तो पकड़ा दिया, इसके बाद तेरे अब आगे क्या है? तो एंटरप्रेन्योर बनोगे, स्टार्टअप बनोगे, एम्प्लॉयड होगे, कौन सी कंपनी लेगी, कैसे लेगी, आपको आखिर तक दामन थामना है। That is the way we all have to work out. That is something very very important. ये देखिए, that is something very interesting. Rajan Sehgal ji लिख रहे हैं, that's what the game of the golf teaches. Yes, that's what the game of the golf teaches. You have to collaborate. You have to think from others' point of view. And Rajan ji लिख रहे हैं, you are competing yourself. That's promoting India as a golf tourism destination. God bless you. Alka ji, thank you very much. उसके बाद Avantika ji, thank you very much. You know, Julie ma'am, you join us all the way from Manipur. I'm so grateful to you. Thank you very much. Joba Lakshmi ji from Tripura, thank you very much. Ishita Shukla, thank you. एक एजुकेशन का ऐसा माध्यम है ना, और देखिए पढ़ाई लिखाई किसी काम की नहीं है जब तक वो आपको किसी किनारे नहीं पहुंचाती। इसलिए शिक्षा, कौशलता और उद्यमिता, इस पे आता हूं आगे। चलते हैं एडटेक स्टार्टअप से आगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, देखिए कितना बड़ा बिजनेस है, कितना बड़ा काम है इस पर्टिकुलर कोरोना के टाइम के अंदर। How we all have moved. E commerce, छोटे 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 काम। और मुझे आज इस बात की इतनी खुशी है, इतनी खुशी है। Alka Rathore ji, thank you very much. Rajan ji भी लिख रहे हैं और अवंतिका जी भी लिख रही हैं, you are competing yourself. Yes, that's what we all are. We are competing with ourselves. Shahrukh Khan का डायलॉग याद रखिए, मेरा कंपटीशन किसी के साथ नहीं है। जब मैं कैमरे के सामने आता हूं, शाहरुख खान कहता है उस समय सिर्फ मुझे कैमरा दिखाई देता है और कैमरा से मैं बात करता हूं, camera, what can I give the best of myself. मैं अपनी पर्सनैलिटी का, अपनी योग्यता का, अपना नॉलेज का, अपना विजडम का, अपना कॉम्पिटेंस का, अपना स्किल का क्या अच्छा दे सकता हूं संसार को। That is something which we all have to understand. अब ओटीटी प्लेटफॉर्म को देख लीजिए, वाओ, बहुत सारे यंगस्टर हैं जो पिछले कमरे में, अगले कमरे में, साइड के कमरे में कहीं भी बैठ के वीडियो गेमिंग कर रहे हैं। वो एक वो पता नहीं कौन सी होती थी पहले PUBG, thank God that has gone, पर कुछ इंडियन गेम्स भी आ गई हैं। नेटफ्लिक्स वालों को देखो कितना कमा रहे हैं, और मैं बड़ा खुश हूं। हर हर महादेव, देवों के देव महादेव, रामायण और आपका महाभारत और आपके पता नहीं कितने सीरियल। मेरी मदर जो है लॉर्ड कृष्णा के कितने प्रोग्राम देख चुकी है और दोबारा दोबारा देखती हैं और टीवी के सामने नमस्कार करती हैं जब लॉर्ड कृष्णा आते हैं। तो भाई अपने आप को ठीक रखो, अच्छे से रखो, हर परिस्थिति का सामना करना है। स्पेनिश फ्लू भी आया था, 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस भी आई थी, हम निकल आए ना उसमें से। उबर आ गई, ओला आ गया, एयरबीएनबी आ गया, क्लाउड कंप्यूटिंग आ गई, इंटरनेट ऑफ थिंग्स आ गई, सब कुछ नया था। अब भी कुछ नया आएगा और आपको मिलेगा। एक्सक्यूज मी, चलिए आगे चलते हैं। तो हम ऑनलाइन मोबाइल गेमिंग्स की भी बातचीत करते हैं। जो बच्चे गेमिंग में अच्छे हैं, अरे यार गेम बनाओ, पढ़ाई लिखाई की गेम बनाओ, क्रिएटिव गेम बनाओ, इनोवेटिव गेम बनाओ, बी इनोवेटिव, स्टार्टअप बन जाओ। मैं आपको आज सारी चीज बताने वाला हूं। गवर्नमेंट की जो अप्रोच है वो बहुत ही अच्छी है और गवर्नमेंट की अप्रोच में बहुत सारी नई चीजें लेके आनी है। देखिए जो कुछ भी है, मैं तो एक बात कहता हूं, जो लोग ये कहते हैं ना ये नहीं होना चाहिए, वो होना चाहिए, ये नहीं ठीक है, वो नहीं ठीक है, अरे भाई आज तुम बदलाव चाहते हो, जो इसके बाद आए वो इससे भी खराब हो तो क्या करोगे? तो इसलिए जो कुछ आपके पास व्यवस्था है ना उनमें अच्छा ढूंढो। जब आप किसी को लाइक करते हैं तो उसमें अच्छी चीजों को देखते हैं, जब आप किसी को लाइक नहीं करते हैं तो आप सिर्फ उसकी नेगेटिविटी देखते हैं। आप नेगेटिविटी मत देखिए। माननीय प्रधानमंत्री पूरा प्रयास कर रहे हैं, उनके कितने प्रेशर हैं, कितनी टेंशन है, कितनी डिफिकल्टी है, कितनी प्रॉब्लम्स हैं। उधर से पाकिस्तान बैठा है, उधर से चाइना बैठा है, उधर से तालिबान है, उधर से अफगानिस्तान में कितना पैसा भारत ने लगाया है, कितना पैसा लगाया है, और हर युद्ध के अंदर डिस्ट्रक्शन होती है। मैं आर्म्ड फोर्सेस की बैकग्राउंड से आता हूं, इसलिए आपको आज बता रहा हूं कि जो वॉर होती है वो कभी भी किसी के लिए कुछ भी अच्छा नहीं लेके आती, लेकिन कुछ बार वॉर आप पे थोपी जाती है, it becomes unavoidable, क्योंकि आपको बहुत सारी चीजों को समझना होता है, जानना होता है, करना होता है। जो आदमी जितने बड़े पद पर है उसकी उतनी ही बड़ी डिफिकल्टीज हैं, आपको ये समझना होगा। माननीय प्रधानमंत्री जी की कितनी डिफिकल्टीज होंगी, और हम अपनी कंट्री में एक दूसरे की टांग खींच रहे हैं, एक दूसरे को ही खींचने में लगे हुए हैं, और कुछ लोग जो सिर्फ और सिर्फ कुछ नहीं करना चाहते, वो बैठ के सारा दिन राजनीति ये करना चाहते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री ने गलत क्या बोला, गलत क्या कहा। अरे भाई हाथ जुड़वाओ, आप अच्छे काम करो, भारत को आगे लेके चलो। डेमोक्रेसी का मतलब ये नहीं है कि तुम हर आदमी को क्रिटिसाइज करना शुरू कर दो। मैं जिन लोगों के पास खाली टाइम है ना, एजुकेशन में आगे आओ, हम आपका सहयोग चाहते हैं, हम ई गुरुकुल लगा रहे हैं, हमको टीचर खाली नहीं चाहिए, हमको हर बंदा चाहिए जो ये कहे जी मैं अपना आधा घंटा, और फिर आपके एज का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप पंद्रह साल के भी हो सकते हैं, आप पिचहत्तर साल के भी हो सकते हैं। हम ई गुरुकुल की आ, क्या कहते हैं अनाउंसमेंट कर रहे हैं 15 अगस्त को अपने चेंबर की तरफ से। आइए आगे चलते हैं। अब इमीडिएट जो हमारी एकेडमिक इंटरवेंशन है, सबसे पहले मैं भी एक टीचर हूं, इसलिए आप सबको हाथ जोड़ के कहता हूं, टीचर को थ्योरेटिकल, टीचिंग को थ्योरेटिकल मत रखिए, एजुकेशन को थ्योरेटिकल मत रखिए, थ्योरी मत पढ़ाइए, प्रैक्टिकल हो जाइए, प्रैक्टिकल हो जाइए, नहीं तो आप पेरिश हो जाएंगे। आप देख लीजिए, P for performance, P for practical और पी फॉर पेरिश। अगर हमने अपने एजुकेशन सिस्टम को इमीडिएटली ना बदला तो वही होगा जो इस समय कोरोना में हुआ। कोरोना में न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी आई, कस्तूरी रंगन जी की क्या बढ़िया पॉलिसी आई, उसके 60 पेजेस आप मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की पोर्टल के ऊपर देखिए, आपको पूरा समझ आएगा। School education, higher education, technical education, vocational education, skill education और learning centric education, accountable education, learning outcome education. तो ये सारी चीजों को लेकर, और देखिए छठी क्लास से बच्चे अब कोडिंग भी सीखेंगे। I wish I was as young to go to school now, it would have been fantastic, something very nice. Nanlai, thank you very much. Pankaj Tripathi ji, thank you. Indu ji, nation building needs contribution from each and everybody, from all of us. Yes. J. Subbalakshmi ji, we believe in helping. Thank you, Subbalakshmi ji. India is always looking forward for development and growth of all of us in all areas. Thank you. हम सब लोगों को इकट्ठे मिलके करना होगा, हम सब लोगों को इकट्ठे सबको करना होगा। और राजन जी एक और चीज लिख रहे हैं, something very important which I would like to share. Now everybody has to be multitasking. एक स्किल से काम नहीं बनेगा। यदि आपकी एक स्किल है तो उससे आपका काम नहीं बनेगा, आपको मल्टी स्किलिंग होना पड़ेगा। That is everybody has to understand. इस पे हम अब आगे चलते हैं क्योंकि मेरे को जल्दी जल्दी बहुत कुछ कवर करना है। ये देखिए, हमने SERVICE INDUSTRY के लिए ministry of micro small और मीडियम एंटरप्राइज को अपने पूरे प्रपोजल में बताया कि सबसे पहले पैन इंडिया, पूरे भारत में सबसे लोगों को पहले पता तो लगे कि माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज में SERVICE INDUSTRY आ गई एट पार विद मैन्युफैक्चरिंग। और दूसरी बात यह है भाई, SERVICE INDUSTRY के अंदर हम आपका हाथ थामेंगे। क्या हाथ थामेंगे, कितना हाथ थामेंगे, कहां कहां पर हाथ थामेंगे, किस प्रोडक्ट और सर्विसेज में हाथ थामेंगे, क्या आपका आउटकम होगा, ये सब चीजें ट्रांसपेरेंट एक जगह पर नहीं मिल पा रही हैं। इसके लिए हमारा चेंबर प्रयास कर रहा है कि हम ICSI के पोर्टल के ऊपर ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन आपको दें, शुरुआत से लेके आखिर तक जो कुछ भी है। और ministry of micro small और मीडियम एंटरप्राइज आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए। अब कोई मुझसे कहता है कि यार चलो अब आप मुझे ये बताओ कि स्टार्टअप क्या और एंटरप्रेन्योर क्या है। कोई कहता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, कोई कहता है एंटरप्रेन्योर, कोई कहता है स्टार्टअप। तो ये ये मतलब क्या होता है यार, ये मेरे को बताओ तो सही थोड़ा सा पहले। तो सबसे पहले मैं एक छोटी सी डेफिनेशन आपको ऊपर दे देता हूं ताकि आपको समझ आ जाएगी। जो एंटरप्रेन्योर होता है, they always have a financial things in their mind. वो पहले ये सोचते हैं, देख भाई मैं ये काम धंधा शुरू कर रहा हूं, तुम ये बताओ मेरा इसका रिटर्न क्या होगा, उनका गोल वो होता है। जो स्टार्टअप वाला होता है ना, वो इनोवेटिव होता है, वो क्रिएटिव होता है, वो आउट ऑफ द बॉक्स सोचता रहता है। वो ये कहता है कि मैं इसको कैसे इंप्रूव करूं, इसको नया कैसे करूं, इसकी पैकेजिंग कैसे करूं। वो फाइनेंस पे ध्यान नहीं देता। <laughs> वो वो बेसिकली ये सोचता है कि सिस्टम में कुछ नया लाना है, कोई नई चीज लेके आनी है। सो बेसिक डिफरेंस जो आप जानना चाहेंगे, जो एंटरप्रेन्योर है, it is necessary and essential होता है उनके लिए, दे इंश्योर कि अल्टीमेटली मेरे को प्रॉफिट मिलना चाहिए। जो स्टार्टअप होता है वो उसके बारे में बॉदर नहीं करता। वो कहता है यार देखो बात यह है, मेरे पास आइडिया है, मैं इस आइडिया को इंप्लीमेंट करना चाहता हूं, मैं इनोवेटिव हूं। अब आगे आते हैं, अब एंटरप्रेन्योरशिप और सेल्फ एम्प्लॉयड क्या है, इन दोनों में भी कुछ डिफरेंस होगा। मैंने वहां पर आपको स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योर के बारे में बताया, यहां पर एंटरप्रेन्योर और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्या है। अब मैंने आपको सबसे पहले ऊपर वाली चार लाइनों में आपको सब कुछ समझ हो जाएगा, क्लियर है, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसको ध्यान से समझ लीजिए। जितने भी एंटरप्रेन्योर हैं दे आर सेल्फ एम्प्लॉयड. जितने भी एंटरप्रेन्योर हैं वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, लेकिन जितने भी लोग self employed as a individual हैं वो हो सकता है एंटरप्रेन्योर की कैटेगरी में ना आए और हो सकता है वो स्मॉल बिजनेस ओनर हो। बाकी डेफिनेशन को पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको समझ यहां पर आ जानी चाहिए। अब मैं आता हूं स्टार्टअप के ऊपर। आज इस माध्यम से आपको अगले पंद्रह मिनट में समझ आ जाएगा सब कुछ कि यार मैंने स्टार्टअप कैसे बनना है, मैंने स्टार्टअप कैसे एस्टेब्लिश करना है। और ये 2016 में जो माननीय प्रधानमंत्री जी लेकर आए, टुडे लेट्स टॉक अबाउट कि भाई ये स्टार्टअप है क्या और मैं अपनी स्टार्टअप कंपनी को कैसे करूं, इसको मैं आगे लेके चल रहा हूं। सबसे पहले तो आपके अंदर क्रिएटिविटी होनी चाहिए और इनोवेशन होनी चाहिए। आइए हम बातचीत करते हैं। ये लेटेस्ट स्लाइड है जो मैं आपको जून 2021 की दिखा रहा हूं, अभी जुलाई चल रहा है, पिछले महीने की दिखा रहा हूं। एक इकोनॉमिक सर्वे, नीचे मैंने अथॉरिटी दी हुई है इकोनॉमिक्स टाइम्स की, इन्होंने बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन दी है और मैं इनका शुक्रगुजार हूं। इन्होंने कहा कि Indian government has recognised 41,061 startups, can you imagine? और जॉब्स कितने क्रिएट हुए? 39,000 स्टार्टअप्स के 4,70,000। फिर इन्होंने आगे पूरी चीजें दी हैं। एक होता है यूनिकॉर्न्स। अब आप मुझे कहेंगे यूनिकॉर्न्स क्या होता है? यूनिकॉर्न्स इंडिया में जो हैं उसमें कुछ नए जुड़े हैं जिनका टर्नओवर एक पर्टिकुलर अमाउंट, वो मैं आगे आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। ये देखिए, जब मैं यूनिकॉर्न्स की बातचीत करता हूं तो इंडिया के जो स्टार्टअप्स हैं उसमें से कुछ यूनिकॉर्न बन गए हैं, यानी कि आपका जो बिजनेस है उसका जो टर्नओवर है वो बहुत हाई है और आप टर्नओवर ठक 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 करके ऊपर जा रहे हैं। किसी को पता था कि एडटेक प्लेटफॉर्म की एक डिजिटल वेव आएगी और भारत में कोरोना आएगा और क्लासरूम और स्कूल और ये सब बंद हो जाएंगे? और किसी को पता था कि ई कॉमर्स के अंदर इतना फास्ट होगा? तो जो यूनिकॉर्न्स होते हैं वो फास्ट ग्रो करते हैं and they grow faster than the startups. और पिछले एक डिकेड के अंदर और खासकर दो साल में ये आपके एडटेक प्लेटफॉर्म नए आए हैं जिन्होंने के ट्वेल्व तक बहुत कुछ किया है। इस तरीके से एक बहुत बड़ी लंबी लिस्ट है। मैं आपके साथ इंडिया के एडटेक प्लेटफॉर्म पे एक अलग भी अपने चेंबर की तरफ से प्रोग्राम लेकर आऊंगा, वो हम आप लोगों के साथ अलग से डिस्कस करेंगे, उसकी बातचीत करेंगे। अब हम आगे आते हैं, how to start a business in India. सबसे पहले आपके पास आइडिया होना चाहिए, फिर उस आइडिया पर आप उसको रिसर्च कीजिए। रिसर्च करने के बाद आप ये सोचिए कि मैंने इसको इनकॉर्पोरेट कैसे करना है, फिर उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी और फिर आप स्टार्टअप की तरफ को चल पड़ेंगे। अब आप कहोगे ये सब तो ठीक है पर मुझे बताओ तो सही कैसे है। Okay, before you become a startup या आप स्टार्टअप का बिजनेस शुरू करो तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहले आप फिजिबिलिटी कैरी करिए कि जो मेरा आइडिया है क्या इंप्लीमेंटेबल है, क्या ये इंप्लीमेंट हो सकता है। नंबर टू, मेरा बिजनेस प्लान इसका क्या होगा, मैं कैसे इसको आगे लेके चलूंगा। फिर उसके बाद एक राइट बिजनेस स्ट्रक्चर सोचिए कि इसको हमने आगे कैसे करना है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज that is कि इसके फंड्स कहां से आएंगे और कहां कहां से आ सकते हैं, क्या मेरे पास डिफरेंट स्टेजेस में आएंगे या पहली बार में आ जाएंगे। That is something very important जो हमारे यंग बच्चों को जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। और देखो, मैं बार बार कहूंगा, नौकरी मत मांगो। मुझे शर्म आती है कि अगर एक मास्टर किया हुआ बच्चा वो कहता है जी मैंने ना मास्टर्स की हुई है, तो बेटा कहाँ अप्लाई कर रहे हो? मैं अंकल गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। क्यों क्यों गवर्नमेंट जॉब के लिए? क्योंकि वहां ना काम कम करना पड़ेगा। अच्छा, तो कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो? अंकल मैं पियून की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। अरे मेरे भाई, हाथ जुड़वा लो मेरे भाई, आपको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, कुछ अच्छा करो, कुछ बढ़िया करो, कुछ ठीक से करो। किसी और से बात करता हूं। अंकल मैंने कहा बेटा क्या कर रहे हो? मैं पीएचडी कर रहा हूं। वेरी गुड, रजिस्टर किया? हाँ। पीएचडी किस सब्जेक्ट पे कर रहे हो? डैश डैश डैश, मैं सब्जेक्ट नहीं बताना चाहता। पर बेटा इससे कोई फायदा तो नहीं होगा, मैंने उसको कहा। अंकल उससे क्या फर्क पड़ता है, मेरी पीएचडी हो जाएगी, मेरा डॉक्टरेट मिल जाएगी, मेरा काम तो बन जाएगा ना। अगर आप पीएचडी इसलिए कर रहे हैं तो भाई क्यों कर रहे हो यार, क्यों टाइम खराब कर रहे हो अपने माता पिता का भी, ये अपना, ये जिंदगी में बड़ा लिमिटेड टाइम है, ये बात सारे समझ लो। अगर नहीं समझोगे तो प्रॉब्लम आएगी। ये हम सबको समझना पड़ेगा कि इस जीवन में टाइम लिमिटेड है।
उसके बाद आ गया गेट योर कंपनी रजिस्टर्ड। उसके बाद आपने स्टार्टअप इंडिया का प्रोग्राम पूरा पढ़ो, वहां पर जाके रजिस्टर करो, स्टार्टअप इंडिया की वेबसाइट है। उसके बाद अपनी डिजिटल प्रेजेंस करो, सब जगह सोशल मीडिया से छा जाओ और उसके बाद ये देखो कि मेरा वर्क स्पेस कहाँ है, कैसे मैंने एक्सपेंड करना, क्या करना है, और उसके बाद एक छोटी सी टीम बिल्ड करो और आप उसको आगे लेकर चलो। ये सारे आपके स्टार्टअप के रजिस्ट्रेशन के पॉइंट्स हैं और कैसे आप सेवन स्टेप्स के अंदर अपने आप को रजिस्टर करते हैं, इसको मैं आपको दिखाना चाहता हूं so that I don't spend much of time. ये देखिए, how to register business firm, company और स्टार्टअप। अब आप फर्म को, कंपनी को, स्टार्टअप को कैसे रजिस्टर करते हैं, किस तरीके से है, ये सारी डिटेल यहां पर दी है। ये सब कुछ यूट्यूब पे है, आप अपने टाइम से बाद में, आपको कुछ भी नोट करने की जरूरत नहीं है, आप बाद में इसको देख सकते हैं, सब कुछ समझ सकते हैं, आपको सब कुछ मिलेगा। ये देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर की एक वेबसाइट है। Ministry of corporate affair, affair की वेबसाइट का हमने वो आपको लिंक तक दे दिया कि कहां पर आपको जाना है, कहां पर आपको देखना है, कैसे आपको पता लगेगा। And this is called ease of doing business और डिजिटल वे में आपने कैसे चलना है। ये स्टार्टअप इंडिया की वेब पोर्टल है। ये स्टार्टअप इंडिया का भी आपको लिंक दे दिया, मैं इस पे ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहता, आप अपने आप जाइए, अपने आप देखिए। थोड़ा परिश्रम तो आप भी कीजिए ना, हमने तो आपको सब चीजें यूट्यूब पर लाकर दे दी हैं, सब कुछ आपको बता दिया है, लेकिन ये अलग-अलग जगहों से इंफॉर्मेशन लेकर एक जगह करिए ताकि आपको कोई असुविधा ना हो। अब आप जाइए स्टार्टअप की उसके ऊपर, स्टेप वन। अब मैं वेबसाइट पे आ गया, मैंने स्टार्टअप की वेबसाइट देख ली। सो इनकॉर्पोरेट योर बिजनेस। अब आप कैसा बिजनेस करना चाहते हो, आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चाहते हो, आप पार्टनरशिप फर्म चाहते हो, या आप लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप चाहते हो, आप किस तरीके के रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो उसकी हम बातचीत करते हैं। अब आप सबसे पहले देखिए, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो रजिस्टर करनी होती है उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ये सारी चीजें वहां पर लिस्टेड हैं। मैंने आपको वेबसाइट दिखा दी है, मैंने आपको सारी चीज समझा दी है, सब कुछ आपको एक अच्छे साधारण तरीके से बता दिया है। तो आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह यहां से रजिस्टर हो सकते हैं, आप पार्टनरशिप फर्म रजिस्ट्रेशन की तरह से कंपनी के लिए लेके आ सकते हैं, और ये सारे स्टेप्स हैं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, सब कुछ ऑनलाइन है। उसके बाद लिमिटेड लायबिलिटी की पार्टनरशिप है। अब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप जो है उसके अंदर क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो भी सब कुछ यहां पर दिया हुआ है, आप सारा कुछ ध्यान से देख सकते हैं, सब कुछ पढ़ सकते हैं। उसके बाद एक वन पर्सन कंपनी का भी प्रोसेस है कि एक वन पर्सन की कंपनी कैसे हो सकती है और वन पर्सन कंपनी का टर्नओवर क्या होना चाहिए, क्या सारी चीजें हैं, ये सब कुछ आप ध्यान से देखिए। ये मैंने पूरी कंपैरेटिव लिस्ट हमारे चेंबर ने लगाई है। मैं चित्रा कपूर मैम का बहुत आभारी हूं, हाबुंग आशा मैम का भी बहुत आभारी हूं कि उन लोगों ने इकट्ठे मिलकर सारा ये प्रयास किया। ये जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही है, ये हमारे चेंबर की पूरी टीम ने बैठ के, डॉक्टर चित्रा कपूर की टीम ने और हाबुंग आशा की टीम ने उन सब लोगों ने बैठ के इस सारे का व्यवस्था की। और आप देखिए एक एक चीज आपके सामने दे दी कि कंपनी की टाइप क्या है, आइडियल क्या है, टैक्स एडवांटेज क्या है, लीगल कंप्लायंस क्या है, और नीचे लिंक भी आपको दे दिया कि रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। अब आप आ जाइए, what kind of business structure should I choose for my startup? भाई ये तो आप पे डिपेंड करता है ना, हमने तो आपको सारी चीजें बता दी हैं, अब आप पे डिपेंड करता है, आप इस पे सोचिए, विचार कीजिए आप क्या करना चाहते हैं। ये देखिए स्टार्टअप इंडिया का। अब रजिस्टर जो करने के बाद, रजिस्टर जब आप करना है तो कैसे करेंगे? जनवरी 16 2000, जनवरी you know 16 2016 में ये बेसिकली ऑनरेबल Prime Minister ने ये सारी चीज स्टार्टअप का स्टार्ट कर दिया था, सब कुछ था। ये स्टेप्स हैं आपके 1 2 3 4 5 6, ये जो आपको स्टेप दिए गए हैं ये स्टेप कीजिए और आपकी कंपनी रजिस्टर हो गई एज ए स्टार्टअप। अब रजिस्टर विद स्टार्टअप इंडिया, अब ये भी बड़ा जरूरी है। अब मुझे यहां क्यों जाना है, इसका फायदा क्या है, मैं यहां क्यों जाऊं, मेरा कोई आइडिया ना चुरा ले। ओके फाइन, इसके अंदर भी सारी चीजें हैं। प्रो बोनो एक सर्विस मीनिंग भी है। प्रो बोनो का मतलब यह होता है कि गवर्नमेंट आपको लीगल सर्विसेज भी बगैर पैसे के प्रोवाइड करती है कि अगर आपको किसी तरीके के हैंड होल्डिंग चाहिए और आप जेन्युइन हैं, आपका स्टार्टअप जेन्युइन है और आपको किसी तरीके की लीगल एडवाइस चाहिए तो उसके लिए भी गवर्नमेंट आपके लिए व्यवस्था करती है। उसके बाद स्टेप थ्री आता है कि आपका जो स्टार्टअप है उसको आपको लिंक करना है डीपीआईआईटी के साथ। और डीपीआईआईटी क्या है? ये department of promotion of industry and internal trade है। आपको याद है शुरू में मैंने ministry of commerce and industry की बातचीत की थी। इसके अंदर माननीय सोम प्रकाश जी इस समय स्टेट मंत्री हैं और उनका जो पूरा डिपार्टमेंट है वो basically department for promotion of industry and internal trade की बातचीत करता है। अब यहां पर जब आप जाएंगे, नीचे हमने आपको लिंक दे दिया, डीपीआईआईटी आपको रिकॉग्नाइज करती है और ये आपका सर्टिफिकेट है। ओके, मैं स्टार्टअप रिकॉग्निशन क्यों चाहता हूं? क्योंकि मुझे टैक्स एग्जेम्पशन मिलता है, मुझे बहुत सारे गवर्नमेंट के बेनिफिट्स मिलते हैं, मैं स्टार्टअप की कैटेगरी में आता हूं। उसके बाद मेरी रिकॉग्निशन की एप्लीकेशन क्या है, वो सब कुछ कैसे होता है, ये भी आपको सारी के सारी डिटेल उसी पर मिलेंगी स्टार्टअप इंडिया के ऊपर। फिलअप कीजिए रिकॉग्निशन फॉर्म को भी और सबमिट कर दीजिए। उसके बाद आ गया डॉक्यूमेंट फॉर रजिस्ट्रेशन। अब ये अगर मैं लेके चलता हूं तो यहां पर डिटेल वही की वही मैं आपको दे रहा हूं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। रिकॉग्निशन नंबर भी मिलता है उसके बाद आपको ये, ठीक है। उसके बाद जब रिकॉग्निशन नंबर मिल गया तो अब हम आगे आते हैं। ये सर्टिफिकेट ऑफ रिकॉग्निशन है। मैंने आपसे जो है डीपीआईआईटी की बातचीत की and that is basically department for promotion of industry and internal trade. तो यहां तक जब हम आ गए, सारी चीजें आ गई, तो यहां पर एक सुझाव आया है कि भाई ये जो सारी इंफॉर्मेशन है, क्या ये भारत की भिन्न भाषाओं में उपलब्ध है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर और मिनिस्ट्री ऑफ जो अपना जो स्टार्टअप की वेबसाइट है उसके पोर्टल पर जाइए, थोड़ा सा प्रयास आप कीजिए तो आपको सब चीजें वहां पर मिलेंगी। फिर उसके बाद ये होता है कि मैं अपने स्टार्टअप का पेटेंट, आपका ट्रेडमार्क्स और ये सब चीजें कैसे कराऊं, और उसके अंदर आप कहते हो कि गवर्नमेंट जो है वो ये कहती है कि भाई you will need to bear only the statutory fee. अब स्टेचुरी फी क्या है? मैंने बड़े डॉक्यूमेंट्स को खंगाला और फाइनली मुझे ये पता लगा कि चार हजार पांच सौ रुपए का खर्चा है भाई मेरा टोटल पेटेंट का, ट्रेडमार्क्स का और ये सब चीजों का। और उसके बाद लेके चलता हूँ, टोटल नाइन थाउजेंड होता है, लेकिन फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होता है स्टार्टअप के लिए। और वैसे भी आपको फंडिंग जो है, अब आ गए हम कि मैं भाई गवर्नमेंट के पोर्टल के ऊपर आ गया, अब मुझे फंडिंग कैसे मिलेगी? In order to provide the funding and support the government has set up the fund. उसके अंदर इनिशियली दो हजार पांच सौ करोड़ रखे गए, उसके बाद दस हजार करोड़ तक का प्रोविजन हो गया, और इस सबको भी हम आगे लेकर चलते हैं। फंडिंग अवेलेबल है, आप अपने आइडिया को आगे लेकर चलिए। सेल्फ सर्टिफिकेशन चाहिए, अब भागने दौड़ने की इधर उधर जरूरत नहीं है। आपकी प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए गवर्नमेंट ने सब कुछ डिजिटल कर दिया है, सारी चीजें डिजिटल है। टैक्स एग्जेम्पशन आपको कैसे मिलती है, क्या मिलती है, ये सारी चीज आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। हमने यूट्यूब पर आपको ये सारी इंफॉर्मेशन एक जगह इसलिए इकट्ठी दी है ताकि आपको, अब बहुत सारे डॉक्यूमेंट है जो पहले चाहिए होते थे, बड़ी परेशानी होती थी, ये सबको बंद कर दिया गया, वेव्ड ऑफ कर दिया गया। और ये भी मैंने आपको लिस्ट यहां पर इसलिए जोड़ी है ताकि आपको समझ आ जाए अब बेनिफिट्स क्या है और स्टार्टअप के अंदर मेरे को क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, मैं स्टार्टअप क्यों बनूं और मेरे को फायदा क्या होगा और मेरी हैंड होल्डिंग कैसे होगी, मेरी फंडिंग कैसी होगी, मेरी इंसेंटिव क्या होगी और मेरे को गवर्नमेंट से क्या सपोर्ट मिलेगी, वो सारी चीज यहाँ पर है। अब ये कुछ एक इंक्यूबेटर्स हैं भारत में जिनको हम लिस्ट आउट कर रहे हैं, and you would be proud to know that India has got the third highest number of incubators world over. हमारे पास तकरीबन अप्रोक्सीमेटली दो सौ पचास इंक्यूबेटर्स हैं, अब कुछ और भी बढ़ गए होंगे। और ये जो टॉप टेन, अ, आपके इंक्यूबेटर्स हैं वो हमने यहाँ लिस्ट आउट किए हैं ताकि अपने टाइम में आप उसको देख सकते हैं। और who can register with the Startup India, ये सारी डिटेल नीचे आपको हमने, अ, जो है इंफॉर्मेशन भी दे दी है वेबसाइट से, उस लिंक पर आप जा सकते हैं, वहां से क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि मैं ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहता। ये वही चीज को मैंने रिपीट किया है, लेकिन इसको स्लॉट्स में दे दिया ताकि आपको समझ आ जाए। अब आ गया हमारा for how long a company recognized as a startup. ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये आपको समझ आना चाहिए कि यार मैं स्टार्टअप तो ठीक है, पर मेरे को कितने साल, एक तो आपका जो बिजनेस है वो दस साल से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, और जो आपका टर्नओवर है वो हम सारा लेके चलते हैं तो वो हंड्रेड करोड़ का, हंड्रेड करोड़ तक permitted. Any business entity that has completed ten years from the date of its incorporation registration and has exceeded the previous year turnover of hundred crore shall stop to be a startup. ठीक है, तो 10 साल तक तो भाई कंपनी बनाने के बाद सुविधा है। और ये मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है। उस शिक्षा का कोई फायदा नहीं है जिसके बाद या तो मुझे कोई एंटरप्रेन्योरशिप मिले, या कोई मैं स्टार्टअप बनूं, या मुझे कहीं एम्प्लॉयमेंट मिले। तो मुझे तो एजुकेशन के साथ स्किल भी चाहिए और स्किल के साथ ये भी चाहिए। तो हमारे चेंबर की तरफ से बड़ी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को that ministry of education, ministry of skill development and ministry of MSME, all of them they have to work together like a hand and glove. MSME को आप सेपरेट नहीं कर सकते, MSME को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। आने वाले टाइम में रोजगार कम होते जाएंगे और उन बच्चों के बारे में भी, मेरे उन travel agents, tour operator, tourist transporter के बारे में भी सोचो जिनको इतनी तकलीफ हुई, जिनको इस पर्टिकुलर कोरोना के टाइम में जिनका जॉब चला गया, जिनका बिजनेस चला गया, जिनको इतनी प्रॉब्लम आई। आप सोचो इसके बारे में। और बार-बार मैं ये कहता हूं, अरे यार वो क्यों पढ़ा रहे हो जिसकी जरूरत नहीं है, अब वो क्यों नहीं पढ़ाते जिसकी मेरे को जरूरत है। जब मैं सुबह उठता हूं ना और रात के सोने तक मेरे पूरे दिन के अंदर मुझे जो जो चीज चाहिए ना, मुझे सिर्फ वही पढ़ाओ भाई, मुझे और चीजें मत पढ़ाओ, मुझे उसे कोई जरूरत नहीं। हाँ ठीक है, मैं अपने पड़ोसी की मदद कर सकूं, अपनी कम्युनिटी की मदद कर सकूं, अपने लोगों की मदद कर सकूं, बाकी लोगों के साथ चल सकूं। और आप आर्ट देखो, कितनी बड़ी बात कही कस्तूरी रंगन जी की रिकमेंडेशन ने, आर्ट इंटीग्रेशन इन एजुकेशन, आपका म्यूजिक, आपका डांस, आपकी सिंगिंग, आपकी क्रिएटिविटी, आपकी फाइन आर्ट्स, आपकी ड्राइंग, आपका फन, आपकी स्टोरी टेलिंग, स्टिमुलेशन, ये सब एजुकेशन में क्यों नहीं है? हमारे टीचर्स और यूथ, आप सब लोग, प्यारे बच्चों और प्यारे टीचर्स, मैं सबको एक ही बात कहना चाहूंगा, हमारा चेंबर आपके सामने पूर्णता एकदम समर्पित है। जो कुछ भी सरकार दे रही है ना, वो फ्री में ले लो। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना पार्ट 3 के अंदर डिस्ट्रिक्ट लेवल तक की आपके कोर्सेज ला दिए गए हैं। और आखिर में एक ही बात कहना चाहूंगा कि समझ लीजिए कि व्यवस्थाएं बदल गई हैं। दिल्ली, आगरा, जयपुर की जगह basic food, basic health, basic education. B to B is no more business to business, it is back to basics of life. और आज सुबह ये कार्यक्रम था, कितना शुभ कार्यक्रम था। और आज हमारे साथ विद्या से अध्यात्म विद्या की ओर वो हमारे साथ जुड़े। और उसके बाद लेकर चलिए making education relevant, ये हमारा सारा कार्यक्रम है, ये पूरा कैनवस है, इसको नोट कर लीजिए। और इसी के इमीडिएटली बाद एनआरआईज का प्रोग्राम आ रहा है। मैं और ये देखिए, ये एनआरआईज हमारे साथ आ रहे हैं। सोशल एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, what is the way forward, how to go by, what is to be done. अगले 8 मिनट के बाद ये कार्यक्रम है। इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। और सभी बच्चे फिट रहो, पॉजिटिव रहो, डायनेमिक रहो, वाइब्रेंट रहो। भारत को आगे लेके चलना है, शिक्षा प्रणाली को और अच्छा बनाना है। और देखिए हमारे अपने टीचर्स, जितने भी एजुकेटर्स हैं, सबको मैं बहुत ही नमन होकर ये बात कहना चाहूंगा शिक्षा को प्रासंगिक बनाएं, शिक्षा को प्रैक्टिकल बनाएं, शिक्षा को सिर्फ थ्योरेटिकल ना रख के प्रैक्टिकल लेके आ जाएं। धन्यवाद, आपका बहुत बहुत आभार। मिलते हैं अब से सात मिनट के बाद हम प्रोफेसर विवेक शंकर नटराजन।